नमस्कार मित्रो मेरी यूटूब चैनल में आपका स्वागत है मित्रो आज मैं आपको हाई बीपी यानि हाई ब्लड पेसर के लिए एक सांदार घरिल उसका लेकर आई हूँ वैसे तो ब्लड पेसर की बीमारी करीब करीब हर घर में मिल जाती है परन्तु जहाँ टेंशन जादा रहती है बहाँ बहुत जादा होती है और कवर टेक आजाए कोई पता नहीं रहता है मित्रो मैं जुन उसका आपको बताने वाली हूँ उसको अजमाने से हाड अटेक की सम्भावना बिलकुल नहीं रहती है आपको अर्जunk ब्रक्ष की छाल लेनी है यह अर्जण के ब्रक्ष की छाल है इसको मै ने इसका पाउडर बना लिया है मिक्सिमपीस के यह इस तरह की छाल होती हैं देखो इदर से यह हल्की मेरुन है यह इदर से चाल हैं इसके पेड़ दिल्ली में जनपत्वे बहुत हैं, आप देख सकते हैं इस तरह की छाल होती है, ये पंसारी के आराम से आपको मिल जाएगी, कहीं पर भी मिल सकती है, सब जगे अपलब्द है, आप पाउडर ने मंगाएं, छाल मंगाकर ही आप पाउडर बनाएं, क्योंकि बन पाउडर बनाएं, तो सबसे अच्छा रहता है, आपको क्या करना है, अरजुन की छाल को दो तरह से ले सकते हैं, एक तो पानी में मिलाकर, एक चमच के करीब, करीब इतनी, इतनी पानी में गोल कर, आप श्याम को रख दें, और उस पानी को छान कर सुबहें, मिस्त्री मिल पीलें, इसको इस तरह गोल दें पानी में, और श्याम को रख दें, सुबही छान कर मिश्री मिलाकर पीलें, और दूसरी तरह से आपको चाय बना कर पी सकते हो, चाय कैसे बनानी है, यह मैं आपको बताती हूँ, जैसे आप अपनी चाय बनाते हो, उस तरह पत्ती की जगे आपको डालना है, और अद्रक बगएरा जो भी आप खाते हो, वो डाल सकते हो, और चाय में आपको बना के बताती हूँ, अभी दिखाती हूँ मैं आपको चाय कैसे बनानी है, इस तरह आपको चाय बनानी है, पानी डाल देना है, पानी डाल के, और आदा चमबच के करीब, अर्जुन की छाल इसमें डाल देनी है इस तरह इसको भूल देना है और थोड़ा सा चाय का इसमें मसाला डाल दो चाय आप अधरत डाल सकते हो काली में डाल सकते हो कुछ भी इसमें डाल सकते हो इस नहले बिधम को सब्सक्रेबन, भेशन के लिए इसमें दूट बोड़ दें दूट की दिवह को ए जैसी ही लगती है, थोड़ा सा अलग स्वाद आता है, इससे ब्लड पेशर की बीमारी बिल्कुल खतम हो जाती है, छे मेने के अंदर इससे ब्लड पेशर की बीमारी बिल्कुल खतम हो जाती है, और शिरू में आप गोली के साथ लें इसको, आप ब्लड पेशर की गोली लेते रहें लेकिन इसको जब तक पीते रहोगे आपको हार अटेक की समालना बिल्कुल नहीं रहेगी और छे महीने में स्वतही आप मैसूस करोगे कि मैं स्वस्त हूं तो आप गोलियां अपने अबंद कर दोगे वैसे इसके वजाए ये फार्मूला जादा अटेक्टिव है इससे बहुत जल्दी लाव होता है लेकिन इसको ठंडा पानी पीना है अभी सर्दी का समय है इसलिए थोड़ा गुनवना करके पीना है इसको छान के मिश्री मिला के पीना है थोड़ा गुनवना कर लें गर्मियों में ठंडा पी सकते हो इस तरह ये चाय बनके तयार हो गई है ब जितना आप पियोगे इतना ही जल्दी फायदा पड़ेगा और ये ये दवाई इतनी असरदार है कि आपकी ब्लड पेशर की बीमारी बिल्कुल जीरो हो जाएगी और आप बहुत अच्छा मेसूस करोगे एक बार जरूर अजमाएं और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद नमस्कार धन्यवाद